Hello everyone, this is Surya and welcome to be a geek. आज हमारे पास codeforces की एक और नई प्रॉब्लम है जिसका नाम है string task. आज हम इसे सोल्व करने वाले हैं।
Petya started to attend programming lesson. On the first lesson, his task was to write a simple program. The program was supposed to be do the following in the given string consisting if uppercase and lowercase Latin letter it delete all the vowels, insert a character full stop before each consonant, replace all uppercase consonant with corresponding lowercase one. Basically हमारे पास एक स्ट्रिंग होगी, उसमें से हमें सभी वोवेल्स को निकाल लेना है और हमें हर कॉन्सोनेंट से पहले एक फुल स्टॉप को इंसर्ट कर देना है, एक डॉट को इंसर्ट कर देना है और हमारे जितने भी अपर केस वाले कॉन्सोनेंट्स हैं उनको हमें लोअर केस में कन्वर्ट कर देना है। Vowels are letter A O Y E U I. तो बेसिकली यहाँ पर एक एक्स्ट्रा है वाई, मतलब होता है, बहुत कम केसेस होते हैं जिनके अंदर हमारा वाई वोवेल होता है, तो यहाँ पे दे रखा है। And the rest are consonant. The program's input is exactly one string. It should return the output as a single string, resulting all the programs processing the initial string. Help Petya cope with this easy task. तो हमें बेसिकली एक स्ट्रिंग ही आउटपुट करानी है। इनपुट देख लेते हैं। The first line represent input string of Petya's program. The string only consist of upper case and lower case Latin letters and the length is from 1 to 100 inclusive. इसके बाद में आउटपुट है print the resulting string. It is guaranteed that the string is not empty. तो बेसिकली हमारे पास 100 कैरेक्टर हो सकते हैं मैक्सिमम और हमें प्रिंट करा देना है अपनी स्ट्रिंग को। इसके बाद सबमिट करते हैं इस कोड को और लिखना स्टार्ट करेंगे। फिर अपनी हेडर फाइल के साथ अपना प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करेंगे। Hashtag include S T D I O dot H. इसके बाद में एक और हेडर फाइल आएगी, hashtag include string dot H. क्योंकि हमें यहाँ पर स्ट्रिंग पर वर्क करना है तो इसलिए हमें स्ट्रिंग डॉट एच लगाने की यहाँ पर नीड है। इसके बाद में हमें क्या करना है, अपना मेन फंक्शन डिक्लेयर करना है और अब अपने वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं जिनकी हमें यहाँ पे नीड होगी। इन टाइप में अपने वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। एक स्ट्रिंग की लेंथ के लिए होगा एल ई एन और हमें लूपिंग करनी है, इसके लिए आई जे ले लेते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, अपनी स्ट्रिंग को डिक्लेयर करेंगे। कैर टाइप में स्ट्रिंग होगी हमारी, एक होगी स्ट्रिंग एस जिसके अंदर हमारे 100 कैरेक्टर होंगे और एक स्ट्रिंग ले लेते हैं ए जिसके अंदर हमारे 200 कैरेक्टर होंगे। इसके बाद में हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी स्ट्रिंग को इनपुट करा लेना है। तो स्ट्रिंग को इनपुट करा लेते हैं सिंपल अपना गेट एस से और जो हमारी स्ट्रिंग है वो ईजिली इनपुट हो जाएगी। इसके बाद में क्या करना है, अपनी स्ट्रिंग की लेंथ देखते हैं। एल ई एन के अंदर करेंगे। जो हमारा फंक्शन होता है स्ट्रिंग की लेंथ देखने के लिए वो होता है S T R L E N.
और हमें अपनी एस स्ट्रिंग की लेंथ देखनी है, तो इसलिए हमने एस डाल दिया, इससे हमारी लेंथ निकल के आ जाएगी। इसके बाद क्या करना है, हमें एक एक कैरेक्टर को चेक करना है कि वो क्या है। कैरेक्टर को चेक करने के लिए क्या करेंगे, फॉर लूप लगाएंगे, आई की वैल्यू को जीरो पे इनिशियलाइज करेंगे, आई की वैल्यू लेस देन होगी हमारे एल ई एन के, एंड आई को हमें इंक्रीमेंट करा देना है। इसके बाद जो भी हमारा वर्क है इसी के अंदर कंप्लीट होगा। जो हमारा ए है ये हमारी नई स्ट्रिंग बनेगी, क्योंकि हम यहाँ पे स्ट्रिंग को आउटपुट कराना था तो हम एस वाली स्ट्रिंग से हम चेक करेंगे और हमारी जो भी वैल्यूज़ होंगी या हमें वहाँ पे फुल स्टॉप लगाना है, हमें वोवेल को हटाना है, उसी के अकॉर्डिंग हम ए के अंदर वैल्यू डालते रहेंगे। और क्या करते हैं, आई को भी हमने जीरो पे इनिशियलाइज़ किया है और हम क्या करेंगे साथ साथ जे को भी जीरो पे इनिशियलाइज़ कर देंगे। इसके बाद में हमें क्या करना है, अब हमें if condition लगानी है और चेक करना है कि कॉन्सोनेंट हो, हमारा कोई भी वोवेल नहीं होना चाहिए। तो वोवेल ना होने के लिए हम कंडीशन लिखेंगे, स्ट्रिंग का आईथ एलिमेंट अगर इक्वल नहीं है हमारे कैपिटल ए के एंड स्ट्रिंग का आईथ एलिमेंट अगर इक्वल नहीं है हमारे स्मॉल ए के, तो इसी तरह क्योंकि स्मॉल ए और कैपिटल ए था उसके अंदर, फिर ऐसे ही हमारा आई था, जितने भी हमारे वोवेल्स हैं वाई भी है वोवेल में, तो हमें इसी तरह सब में कंडीशन लिखनी है जैसे हमने ए के लिए लिखी। फिर हम ऐसे लगाएंगे एंड ऑपरेटर, स्ट्रिंग का आईथ एलिमेंट अगर इक्वल नहीं है हमारे कैपिटल ई के एंड स्ट्रिंग का आईथ एलिमेंट अगर इक्वल नहीं है हमारे स्मॉल ई के, तो हमें इसी तरह कंडीशन लिखनी है। वाई के लिए भी लिखना है और जितने भी हमारे वोवेल्स हैं सभी के लिए लिखना है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं लिख लेता हूँ, उसके बाद आता हूँ। मैंने सभी के लिए कंडीशन लिख ली है, ए के लिए हो गई है, ई के लिए भी हो गई है, ओ के लिए भी हो गई है, आई के लिए भी हो गई है, स्मॉल और कैपिटल दोनों के लिए, यू के लिए भी और वाई के लिए भी। आप भी इस तरह लिखें। अगर हमारी ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है, इफ़ वाली कंडीशन अगर हमारी ट्रू हो जाती है, इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास एक कॉन्सोनेंट है। अगर हमारे पास कॉन्सोनेंट है, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें बताया गया है कि हमें कॉन्सोनेंट से पहले एक फुल स्टॉप इनपुट कराना है, मतलब एक स्ट्रिंग के अंदर फुल स्टॉप होना चाहिए। हम क्या करेंगे, हमारी स्ट्रिंग है नई वाली ए, उसके हमें जे इंडेक्स पर, जे के अंदर भी वैल्यू जीरो है और आई के अंदर भी वैल्यू ज़ीरो है, तो हम क्या करेंगे, जे के अंदर वैल्यू डाल देंगे हमारे डॉट की, मतलब हमने वहाँ पर डॉट इंसर्ट करा दिया है हमारे स्ट्रिंग ए में, जो हमारी नई वाली स्ट्रिंग बन के आएगी। देन हमें क्या करना है, अपने जे को इंक्रीमेंट करा देना है, क्योंकि हमें अगले इंडेक्स आना है। इतना वर्क करने के बाद अब हमें चेक करना है कि वो स्मॉल तो नहीं है, जो हमारा कॉन्सोनेंट है। इस कंडीशन से हमें पता लग गया है कि हमारा कॉन्सोनेंट है, अगर ये वाली ट्रू है तभी हम इस कंडीशन के अंदर आए हैं, इस स्टेटमेंट के अंदर आए हैं जो हमारा ब्रेसिस है।
अगर हमारा कॉन्सोनेंट था तो हमने वहाँ पर फुल स्टॉप तो इनपुट करा दिया है। इसके बाद हमें चेक करना है कि अगर हमारा वो कैपिटल है देन हमें उसको स्मॉल में कन्वर्ट करना है। कैपिटल के लिए हमें क्या करना है, अगर हमारी स्ट्रिंग का ith element greater than is equals to है सिक्सटी फाइव के, सिक्सटी फाइव होती है हमारी कैपिटल ए की स्काई वैल्यू, एंड स्ट्रिंग का आईथ एलिमेंट अगर लेस देन इक्वल है हमारे नाइन्टी के, नाइन्टी होती है हमारी स्काई वैल्यू कैपिटल जेड की। अगर ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है देन हमें क्या करना है, अपने नए वाली जो स्ट्रिंग है, हम जो स्ट्रिंग बना रहे हैं ए, उसके जेथ इंडेक्स पे हमें वैल्यू डाल देनी है स्ट्रिंग के आईथ एलिमेंट प्लस थर्टी टू की, क्योंकि अगर हम सिक्सटी फाइव में थर्टी टू ऐड कर देंगे तो वो हो जाएगा नाइन्टी सेवन, और नाइन्टी सेवन हमारी स्काई वैल्यू होती है स्मॉल ए की। इसी तरह अगर हम नाइन्टी के अंदर थर्टी टू ऐड कर देंगे तो हमारी वैल्यू हो जाएगी वन ट्वेंटी टू, और वन ट्वेंटी टू होती है हमारी वैल्यू स्मॉल जेड की। और इसी तरह इसके अंदर अगर हमारी कोई कैपिटल वाला होगा वो स्मॉल वाले में कन्वर्ट हो जाएगा। और हमने क्या किया है, उसको अपने जो नई वाली स्ट्रिंग है ए उसके जेथ इंडेक्स पे डाल दिया है। अगर हम जेथ इंडेक्स पे डाल रहे हैं तो उसे हमें जे को इंक्रीमेंट भी कराना है, इसलिए हमने जे को इंक्रीमेंट भी करा दिया है। अगर हमारा कॉन्सोनेंट कैपिटल है तो हमने उसको स्मॉल में कन्वर्ट कर दिया है। अगर हमारा स्मॉल है तो हमें क्या करना है, एल्स कंडीशन लिखनी है और जो हमारी नई वाली स्ट्रिंग है ए उसके अंदर वैल्यू डाल देनी है। स्ट्रिंग ए के जेथ एलिमेंट के अंदर हमें वैल्यू डालनी है स्ट्रिंग आई एस के आईथ एलिमेंट की वैल्यू। और क्या करना है, साथ साथ अपने जे को भी इंक्रीमेंट करा देना है और जो हमारा वर्क है वो कंप्लीट हो जाएगा। अगर हम वोवेल को चेक भी ना करें, अगर हम एल्स कंडीशन ना भी लिखें, जो हमारी नई वाली स्ट्रिंग है ए उसके अंदर हमने अपने वोवेल को स्टोर नहीं कराया है, हमने वोवेल को नेग्लेक्ट कर दिया है और जो हमारा प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में हमें क्या करना है, जब भी हम अपनी स्ट्रिंग पर वर्क करते हैं तो एक बार वर्क करने के बाद हमें क्या करना है, अपनी स्ट्रिंग को टर्मिनेट कराना होता है। तो हम टर्मिनेट कराने के लिए क्या करेंगे, हमारी जो स्ट्रिंग है ए उसके जेथ इंडेक्स के अंदर हम डाल देंगे वैल्यू बैकस्लैश ज़ीरो की, और जो हमारी स्ट्रिंग है वो टर्मिनेट हो जाएगी। इसके बाद में हमें क्या करना है, पुट एस लगाना है और अपनी स्ट्रिंग को प्रिंट करा देना है। ए की वैल्यू को हम प्रिंट करा देंगे और लास्ट में रिटर्न करा देंगे ज़ीरो को, और जो हमारा प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो जाएगा। अपने कोड को सबमिट कराते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही प्रोग्राम्स देखने हैं तो आई बटन में लिंक है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। इस प्रोग्राम का फोटो मेरे Instagram अकाउंट पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके इजीली चेक कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, Instagram पर मेरे को डीएम भी कर सकते हैं, मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। और जो हमारा प्रोग्राम है वो एक्सेप्टेड हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you and bye bye.